हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और ये समाजशास्त्र की इग्नू सीरीज है और इसमें अभी हम लोग सामाजिक स्तरीकरण पे विभिन्न विचारकों के क्या विचार रहे हैं उसके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो ऑलरेडी हम लोग कार्ल मार्क्स के विचार, मैक्स वेबर के विचार को हम लोग चर्चा कर चुके हैं। आज इसी कड़ी में Talcott Parsons ने सामाजिक स्तरीकरण पे अपने क्या विचार दिए हैं इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और आप सभी को ये पता है कि जो Talcott Parsons जी हैं इन्होंने ग्रैंड थ्योरी दी थी। आप लोगों को अगर ध्यान है तो ग्रैंड थ्योरी जो है वो Talcott Parsons के द्वारा दिया गया था और उसी का विरोध करते हुए रॉबर्ट के मर्टन ने मिडिल रेंज थ्योरी दी है। तो ग्रैंड थ्योरी में Talcott Parsons ये कहते हैं कि हमें जो समाज को समझना है, सामाजिक व्यवस्था को समझना है, वो हम एज ए होल बड़े लेवल पे सोचेंगे तभी हमें उसमें कुछ एक बोलेंगे कि आम सहमति बन सकती है या एक कॉमन लक्ष्य हमें दिख सकता है। तो हमें समाज को एक बड़े स्तर पे समझने की ज़रूरत है। यहाँ पे इनके ग्रैंड थ्योरी से ये बात निकल के आती है कि ये एक प्रकार्यात्मक सिद्धांतवादी थे। तो आखिर में प्रकार्यात्मक सिद्धांत क्या होता है इसको पहले हम लोग समझ लेते हैं। हालांकि आप लोगों को ऑलरेडी प्रकार्यवादी सिद्धांत या प्रकार्यात्मक सिद्धांत क्या होता है उसके बारे में पता होगा, फिर भी एक बार हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। प्रकार्यात्मक सिद्धांत जो है वो ये बताने का प्रयास करता है कि समाज आखिर में जीवित क्यों रह पाता है या फिर अस्तित्व में क्यों रह पाता है। इस सिद्धांत के मूल में यह धारणा है कि सभी समाज जो है वो स्थिरता और शांति चाहते हैं। जैसे अगर हम साइंस की ही बात करें तो चाहे वो कोई भी वस्तु है, आप लोग देखेंगे कोई वस्तु है वो उसको स्थिरता चाहिए, वो अपने स्थिर पोजीशन में आने के लिए वो तब तक इधर उधर, अगर मान लेते हैं कि एक बॉल को मान लेते हैं, एक गेंद है, उसको हमने फेंका, वो डगरते हुए जा रहा है, लेकिन कुछ समय पश्चात आप लोग देखेंगे कि वो बॉल जो है वो एक जगह जाके ठहर जाता है या रुक जाता है। ऐसा नहीं है कि वो चूँकि सर्कल जैसा है तो वो डगरता ही रहेगा, ऐसा नहीं होता है। तो वो स्थिरता अपना खोजता है कि हम कहाँ पे बैलेंस होके और स्थिर रह सकते हैं। इसी प्रकार से अगर हम प्रकार्यात्मक सिद्धांत की बात करें तो ये सिद्धांत जो है इसकी धारणा ये है कि सभी समाज जो होते हैं वो स्थिरता और शांति चाहते हैं।
समाज में लोग अराजकता और भ्रम नहीं चाहते, क्योंकि इससे जो डेली के क्रियाकलाप होते हैं, जो दैनिक क्रियाकलाप होते हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा बाधा आती है। इसीलिए समाज चाहते हैं कि उनमें व्यवस्था और अनुशासन जो है वो बना रहे। ये समाज में स्थिरता लाने के उपाय होते हैं। प्रकार्यवादी जो है वो समाज को एक जीव के रूप में देखते हैं। इस जीव के अलग-अलग अंग होते हैं। बहुत ही बेसिक सा अगर कॉन्सेप्ट अगर हमें प्रकार्यवादी सिद्धांत क्या है समझना है तो कुछ नहीं समझना है, एक मानव शरीर को ही समझना है कि जिस प्रकार से मानव शरीर के विभिन्न अंग एक साथ होके और चाहे वो छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा काम, सारे अंग जो हैं वो एक साथ मिल के सहयोग देते हैं तभी हो पाता है। तो यही कॉन्सेप्ट जो है वो प्रकार्यात्मक सिद्धांत में लाया गया है। और जो प्रकार्यवादी होते हैं वो समाज को एक जीव के रूप में देखते हैं और इस जीव के जो अलग-अलग अंग होते हैं ये अंग एक समग्र इकाई में होते हैं, एक समग्र इकाई का काम करते हैं और ये परस्पर सहयोग से काम करते हैं। मानव शरीर एक जटिल जीव है जिसके शरीर में विभिन्न अंग प्रत्यंग होते हैं या बहुत सारे अंग होते हैं, बॉडी पार्ट्स होते हैं। इसका प्रत्येक अंग जो होता है वो एक दूसरे से अलग होता है। आँखों का काम कुछ और है, कान का काम कुछ और है, मुंह का काम कुछ और है। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को एक बात समझ में आ रही होगी कि आँखों का काम जो है वो भी उतनी ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जितना कि कान का या मुंह का या फिर हाथ का या फिर पैर का काम होता है। तो जो सभी अंग होते हैं सबका अपना अपना एक विशेष काम होता है। इसी प्रकार समाज में भी अलग-अलग अंग होते हैं जो सभी मिलकर और अपनी अपनी रोल प्ले करते हैं या भूमिका निभाते हैं। अगर हम समाज की पूरी तस्वीर पे नज़र डालें तो ये हमें देखने को मिलेगा कि ये अंग जो हैं जो कि अपने रोल प्ले कर रहे हैं वे समूचे समाज में स्थिरता लाने का प्रयास करते हैं। तभी तो फंक्शन कर रहे हैं कि समाज में स्टेबिलिटी अर्थात स्थिरता बनी रहे। दूसरी तरह से अगर कहें तो ये सारी जो भूमिकाएं हैं वो समाज को एकता के सूत्र में बांधती हैं। अब जैसे उदाहरण के लिए हम देखते हैं कि लोग तरह-तरह के जो पेशे हैं या फिर क्रियाकलाप हैं उनमें लगे हुए हैं। जैसे कि डॉक्टर होते हैं, वकील होते हैं, शिक्षक होते हैं, छात्र हैं, श्रमिक हैं, उद्योगपति हैं, किसान हैं। तो इस तरीके से हमको देखने को मिलेगा कि बहुत सारे ऐसे पेशे हैं जिनका सबका अपना अपना काम है, बटा हुआ है। एक डॉक्टर का काम एक शिक्षक नहीं कर सकता है, लेकिन एक शिक्षक को हम एक डॉक्टर से कम नहीं आंक सकते हैं, क्योंकि समाज में उसकी जो ज़रूरत है, उसका जो समाज में योगदान की आवश्यकता है वो पूरा करता है। इन लोगों के क्रियाकलाप हालांकि एक दूसरे से भिन्न होते हैं, पर समाज सुचारू रूप से चलने के लिए सबकी ज़रूरत होती है। इन्हें पृथक अंग माना जा सकता है जो समाज के एकीकरण के लिए मिलजुल कर काम करते हैं। अब यहाँ पे जो एक बेसिक डिफरेंस होता है कि मानव का जो शरीर होता है वो एक शरीर में विभिन्न अंग होते हैं, लेकिन यहाँ पे शरीर अगर हम पूरे समाज को मान लें तो जो अंग के रूप में हम देखेंगे, अलग अलग अंगों के रूप में अलग अलग एजेंसीज हमें दिखती हैं, चाहे वो धार्मिक हो, आर्थिक हो, सांस्कृतिक हो, राजनीतिक हो, शैक्षणिक हो, जो भी हमारी अलग अलग एजेंसीज दिखती हैं वो अपना अपना काम जो है वो सुचारू रूप से करती हैं। और उनका मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि समाज में स्थिरता और एकता जो है वो बनी रहे। अब यहाँ पे अगर हम देखें कि सामाजिक स्तरीकरण का प्रकार्यवादी सिद्धांत क्या कहता है, यहाँ पे अब हम लोग सामाजिक स्तरीकरण से इसको जोड़ के देखते हैं कि सामाजिक स्तरीकरण में प्रकार्यवादी सिद्धांत किस प्रकार से रोल निभाता है। तो प्रकार्यवादी सिद्धांत इस बात को स्वीकारते हैं कि सभी समाज जो है स्तरों में बटे हुए होते हैं। जो प्रकार्यवादी सिद्धांतवादी हैं तो वो ऐसा मानते हैं कि जो समाज है वो विभिन्न स्तरों में बटा हुआ है। दूसरे शब्दों में यदि बोलें तो समाज के विभिन्न सदस्य जो कार्य करते हैं वे असल में इसको जीवित रखने के लिए करते हैं ताकि समाज जो है वो अपने अस्तित्व में बना रहे। मगर सभी कार्यों को समान दर्जा नहीं दिया जाता है। कुछ कार्य अन्य कार्यों से श्रेष्ठ होते हैं, इसलिए उन्हें ऊंचा दर्जा दिया जाता है। जो लोग इन कार्यों को अंजाम देते हैं उन्हें अन्य लोगों से श्रेष्ठ समझा जाता है। सब सामाजिक स्तरीकरण का जो प्रकार्यवादी सिद्धांत है वो ये समझाने का प्रयास करता है कि सामाजिक असमानताएं किस तरह से उत्पन्न होती हैं तथा वो समाज के लिए ज़रूरी भी हैं। ऐसा नहीं है कि बस असमानताएं हमें दिखती हैं, बल्कि वो समाज के लिए ज़रूरी भी हैं। प्रकार्यवादी यह भी मान के चलते हैं कि समाज की अपनी कुछ मूलभूत ज़रूरतें होती हैं। इन ज़रूरतों की पूर्ति हर हाल में होनी चाहिए, अन्यथा समाज में जो है वो अस्थिरता की स्थिति आ जाएगी। इन ज़रूरतों को प्रकार्यात्मक पूर्वापेक्षा कहा जाता है। तो अब यहाँ पे आप लोगों को एक टर्म मिलता है, ये आप लोगों को समझना है कि प्रकार्यात्मक पूर्वापेक्षा आखिर में क्या होता है? तो प्रकार्यात्मक पूर्वापेक्षा यही होता है कि जो हमारा समाज में ज़रूरी है, भले वो असमान रूप से ही वितरित है या स्तरित है, लेकिन अगर समाज की स्थिरता के लिए ज़रूरी है तो वैसा होना चाहिए। तो इसी को प्रकार्यात्मक पूर्वापेक्षा या इसे ही हम फंक्शनल प्री रिक्वेस्ट साइट कहते हैं या रिक्विजिट कहते हैं। दूसरा अगर पॉइंट ये देखें कि ये प्रकारात्मक पूर्वापेक्षाएं जो हैं वो हालांकि महत्वपूर्ण हैं समाज के लिए, लेकिन उनका स्थान उन्हें समाज में मिलने वाले महत्व के अनुसार तय होता है कि किसको किसकी काबिलियत के हिसाब से कितना समाज में महत्व दिया जाता है। अब उदाहरण के लिए यदि हम देखते हैं कि एक कारखाने चलाने के लिए हमें मजदूर और प्रबंधक दोनों की ज़रूरत पड़ती है। अगर एक कारखाना है, एक कारखाना है तो उसको चलाने के लिए अगर हमें मजदूर चाहिए तो हमें प्रबंधक भी चाहिए, क्योंकि बिना प्रबंधक के कारखाना कैसे चलेगा। तो यदि हमें प्रबंधक चाहिए तो मजदूर भी चाहिए। और इस प्रकार से अगर हम देखें तो दोनों के कार्य जो हैं वो अलग-अलग होते हैं। कोई भी कारखाना जो है वो सिर्फ मजदूरों की बदौलत या फिर सिर्फ प्रबंधकों के बदौलत नहीं चल सकता है। इसलिए मजदूर और प्रबंधक दोनों उसके अभिन्न और अनिवार्य अंग माने जाएंगे। मगर यहाँ यह मानना सरासर गलत होगा कि चूंकि दोनों जरूरी हैं इसलिए दोनों की हैसियत भी बराबर होनी चाहिए। तो अब यहाँ पे अगर हम ये सोचें कि जो हैसियत प्रबंधक की अर्थात मैनेजर की है वही हैसियत जो है वो मजदूर की हो, तो ये मानना सरासर गलत होगा। ये प्रकार्यात्मक जो नज़रिया है सामाजिक स्तरीकरण का वो ही कहता है। वास्तव में ऐसा नहीं होता है। प्रबंधकों को श्रमिकों से ऊंचा दर्जा हासिल होता है, इसलिए इस अभिन्नता या फिर अखंडता का मतलब समानता नहीं होता है। इसका यह मतलब है कि सभी अलग-अलग समूह मिलजुल कर स्थिरता की दिशा में काम करते हैं। मजदूर जो है वो समाज के लिए चूंकि अपरिहार्य है, उसके बिना काम नहीं चल सकता है, तो उसका भी अपना काम है। वहीं पे प्रबंधक है, प्रबंधक की भी सेम कंडीशन है और उसका भी लेकिन अपना अलग काम है। इसलिए दोनों को अपने काम के हिसाब से उनको जो एक पारितोषिक बोलें या शाबाशी बोलें या फिर जो अलग अन्य लाभ होते हैं वो दिए जाते हैं। तो इस प्रकार से जो है हमें समाज असमान स्तर में दिखाई देता है।
मगर वे इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि वे एक क्रम परंपरा में स्तरित रहते हैं। अर्थात यहाँ पे क्रम परंपरा के लिए ऑलरेडी हम लोग इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जब लुई ड्यूमोंट को हम लोग समझ रहे थे कि किस प्रकार से वो समाज को क्रम परंपरा के रूप में देखते हैं। तो यहाँ पे अगर मजदूर है तो मजदूर ये इस बात को मानने को तैयार रहता है कि हमारा जो है क्या काम है वेल डिफाइंड पहले से ही। क्रम परंपरा का मतलब यही है कि जो पहले से चला आ रहा है उसी को हम एक्सेप्ट भी कर रहे हैं और आसानी से एक्सेप्ट कर रहे हैं, अर्थात हम उससे सहमत हैं कि हाँ ये चीज़ ऐसे है तो इसमें कुछ बुरा नहीं है, ऐसे ही होना चाहिए। तो जो मजदूर होता है वो उसको पहले से ही पता है कि हमें आखिर में किस तरीके से हमारा क्या काम है, हमारा क्या ओहदा है समाज में, हमें लोगों से किस प्रकार से रहना है, बातचीत करना है। वहीं पे जो मैनेजर या प्रबंधक होता है वो भी पहले से ही प्री डिफाइंड उसका स्टेटस है समाज में, उसका अपना एक क्लास है, वो बताता है, उसको ये आ, पता रहता है कि हमें समाज में कैसे रहना चाहिए, या फिर वो बताने की ये कोशिश करता है कि हम प्रबंधक हैं। अर्थात अगर हम मजदूर और प्रबंधक दोनों अगर बोलें कि पद अलग-अलग हैं तो दोनों के अंदर फीलिंग भी अलग होती है, दोनों को उसी हिसाब से समाज में ट्रीट भी किया जाता है। इस क्रम परंपरा का आखिर में आधार क्या होता है? अगर आप लोगों के मन में ये प्रश्न आ रहा हो कि जो ये क्रम परंपरा होता है, क्रम परंपरा होता है, आखिर में इसका आधार क्या होता है? तो जो क्रम परंपरा है इसका आधार अगर हम ढूंढने की कोशिश करें तो इसी को Talcott Parsons समझाने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे एक क्वेश्चन और निकल के आता है कि आखिर में क्यों लोग इसे स्वीकार कर लेते हैं। ये है कि ये क्रम परंपरा से चली आ रही है और इसको हमको ईजिली स्वीकार करना है, तो आखिर में ऐसा क्या होता है? तो जो प्रकार्यवादी सिद्धांतकार रहे हैं वो इन्हीं प्रश्नों को सुलझाने का प्रयास करते हैं। और अब हम लोग Talcott Parsons का नज़रिया आखिर में क्या रहा है सामाजिक स्तरीकरण को लेके, तो अभी हम लोग समझने का कोशिश करेंगे। इसी में हम लोगों को समझ में आ जाएगा कि आखिर में लोग पहले से ही जो ये चली आ रही है समाज में एक स्थिर मानते हैं, प्रकार्यवादी ये मानते हैं कि समाज जो है वो स्थिरता चाहता है, और चूंकि अगर हमें समाज में कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं दिख रही हैं तो हमें ऐसा लगता है कि समाज स्थिर है, और ये स्थिरता जो समाज में दिख रही है वो आखिर में किस तरीके की व्यवस्था की वजह से दिख रही है, तो प्रकार्यवादी चाहते हैं ये व्यवस्था ऐसे ही बरकरार रहे। अब Talcott Parsons के अगर नज़रिए की बात करें तो पार्सन्स के सामाजिक प्रणालियों के विश्लेषण का जो केंद्र बिंदु है वो व्यवस्था का प्रश्न है कि आखिर में जो व्यवस्था होती है वो क्या है, वो कैसे काम करती है। आप लोगों को अगर इनकी बुक का नाम भी याद हो तो इनका बुक ही है सोशल सिस्टम। ये सोशल सिस्टम बुक जो है इसे एस स्क्वायर के नाम से भी हम लोग याद रखते हैं। तो ये इनकी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। उनका मानना था कि सभी सामाजिक प्रणालियां इसलिए उत्पन्न हुई हैं कि इन प्रणालियों में विद्यमान लोग व्यवस्था और स्थिरता स्थिरता चाहते हैं। तो ऑलरेडी हम लोग इस पे डिस्कस कर चुके हैं। पार्सन्स के अनुसार सामाजिक प्रणाली तब उत्पन्न होती है जब दो या अधिक लोग बंधन की स्थिति में परस्पर व्यवहार करते हैं और उनके कार्य एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो यहाँ पे कुल कहने का अर्थ ये निकलता है कि जो लोग हैं वो एक दूसरे से जुड़ के और किस प्रकार से सामाजिक व्यवहार करते हैं, ये हमारा एक स्थिरता की स्थिति को दर्शाता है। नहीं तो फिर कन्फ्लिक्ट हो जाएगा ना, फिर संघर्ष की स्थिति रहेगी और दोनों के दोनों लोग आपस में लड़ते भिड़ते रहेंगे। तो इसका मतलब यह हुआ कि सामाजिक प्रणाली में सबसे पहले लोगों का समूह होना चाहिए। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि Talcott Parsons के विचार कैसे निकल के आते हैं। इन्होंने कहा कि सबसे पहले हमें अगर स्थिरता की बात करनी है समाज में तो सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि जो सामाजिक प्रणाली है या सोशल सिस्टम है, इसमें सबसे पहले लोगों का ग्रुप होना जरूरी है। यह समूह दो व्यक्तियों या दो देश का भी हो सकता है। इसका दूसरा अर्थ यह है कि ये लोग एक साथ ही सीमा के भीतर विद्यमान रहते हैं। तो अगर हम बात करें लोगों के समूह की तो ये भी हो सकता है कि एक बाउंड्री है, उस बाउंड्री के अंदर लोग रहते हैं तो उसको भी हम कह सकते हैं कि ये एक समूह है। और तीसरा, वे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से अपने कार्य से एक दूसरे के आचरण को प्रभावित करते हैं। तो तीसरा मीनिंग ये भी निकलता है कि अगर हम समूह, लोगों के समूह की बात करें तो कि वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से अपने कार्यों से एक दूसरे को इफेक्ट डालते हैं या प्रभावित करते हैं। इस तरह की क्रिया को हम अपने दैनिक जीवन में देख सकते हैं। अपने दैनिक जीवन में हम कई लोगों से मिलते जुलते हैं। ऐसा करते समय हम उस व्यक्ति से प्रभावित होते हैं जिससे हम व्यवहार करते हैं, अर्थात जिससे मिलते जुलते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम देखें कि जब अपने पिता, अगर हम अपने ही पिता की बात कर लें कि अपने हमारे पिता या किसी बुजुर्ग से बात कर रहे हों तो अगर सपोज कि हम अपने ही पिता या किसी बड़े बुजुर्ग से बात कर रहे हों तो उस समय हमारा एक खास तरह का आचरण होता है, हम उनसे एक अलग तरीके से बात करते हैं। या फिर आपकी बात करें तो जब आप अपने पिता या किसी बुजुर्ग से बात करते हैं तो उस समय आपका एक खास तरह का आचरण होता है, जो कि आप ऐसा देखेंगे कि जो आपके दोस्त हैं, आपके मित्र हैं या फिर अन्य लोगों से जो आपका आचरण होता है उससे बिल्कुल भिन्न होता है। तो आप ऐसा क्यों करते हैं या हम ऐसा क्यों करते हैं? सभी लोगों के साथ पारस्परिक व्यवहार करते समय आचरण एक समान क्यों नहीं होता है? ये प्रश्न जो है पार्सन्स के मन में आता है। और पार्सन्स कहते हैं कि इनके अनुसार अगर हम देखें पार्सन्स के अनुसार, तो ऐसा इसलिए होता है कि जब आप किसी व्यक्ति के साथ परस्पर व्यवहार करते हैं तो आपका आचरण जो होता है इस व्यक्ति के कार्यों से प्रभावित होता है। तो जब हम दोस्तों के साथ होते हैं, अपने मित्रों के साथ होते हैं, तो उनसे अलग तरीके का व्यवहार करते हैं क्योंकि उनका व्यवहार जो है हमको प्रभावित किया रहता है। वहीं पे अगर हम अपने माता-पिता से बात करते हैं तो हमारा जो व्यवहार करने का तरीका है वो अलग होता है क्योंकि हम अपने माता-पिता से प्रभावित होते हैं। वहीं पे अगर किसी शिक्षक की बात करें तो जब शिक्षक से हम किसी बात करते हैं तो हम उन्हीं के अनुसार बात करते हैं क्योंकि हम किसी जो शिक्षक से बात कर रहे हैं उनसे प्रभावित होते हैं। विभिन्न स्थितियों में आपके आचरण का जो नियमन है या ये बोलें कि कंट्रोल है, मुख्यतः इसलिए होता है कि एक व्यक्ति के रूप में आप एक निश्चित तरीके से आचरण करते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें कि आखिर में ऐसा क्यों होता है, अभी अगर यहाँ पे हम देखें कि विभिन्न स्थितियों में आपके आचरण का जो नियमन होता है वो मुख्यतः इसीलिए होता है, इसको कट कर दीजिएगा आप लोग, कि एक व्यक्ति के रूप में आप एक निश्चित तरीके से आचरण करते हैं क्योंकि इस स्थिति में प्रत्येक व्यक्ति उसी तरह से आचरण करता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि विभिन्न स्थितियों में आपके आचरण किस प्रकार से होने चाहिए, यह मुख्यतः इस तरीके से होता है कि एक व्यक्ति के रूप में आप एक निश्चित तरीके से आचरण करते हैं क्योंकि इस स्थिति में उस कंडीशन की बात हो रही है, उस टाइम पीरियड की बात हो रही है कि इसमें प्रत्येक व्यक्ति उसी तरीके से व्यवहार करता है। अर्थात जब आप शिक्षक से बात कर रहे हैं या फिर आप डॉक्टर से बात कर रहे हैं तो जिस तरीके से आप डॉक्टर से व्यवहार कर रहे हैं उसी प्रकार से जो वहाँ पे दूसरे पेशेंट्स होते हैं या दूसरे जो मरीज होते हैं वो भी डॉक्टर से वैसे ही व्यवहार करते हैं।
फिर आप ये जानते हैं कि यदि आप निर्दिष्ट तरीके याद करके या तहजीब से व्यवहार नहीं करते हैं तो इससे अव्यवस्था की स्थिति जो है वो उत्पन्न हो जाएगी। तो अभी अगर हम फॉर एग्जांपल देखें कि अगर आप अपने किसी मित्र से रूखे ढंग से पेश आते हैं या बहुत गुस्से में बात करते हैं, जैसे कि वह आपका दुश्मन हो, तो आपके इस व्यवहार से वैमनस्य की स्थिति पैदा हो जाएगी और हो सकता है कि आप उसकी मित्रता से हाथ धो बैठें। तो यहाँ पे समाज जो है एक अस्थिरता की स्थिति दिखाता है कि हमें ऐसे व्यवहार नहीं करने चाहिए कि हमें अपने दोस्तों से हम जाके लड़ रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, ऐसी स्थिति नहीं होनी चाहिए। नहीं तो फिर ये हो सकता है कि हमारी जो दोस्ती है वो खतरे में पड़ सकती है। इसलिए आप उससे वैसा ही बर्ताव करेंगे जिसकी आपसे अपेक्षा की जाती है या फिर उम्मीद की जाती है। इसलिए हम यह मान सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति का कार्य इससे निर्धारित होता है कि वह किससे पारस्परिक व्यवहार कर रहा है। बदले में यह समाज या सामाजिक प्रणाली विशेष के आचरण नियमों से तय होते हैं कि हमें समाज में किस प्रकार से व्यवहार करना है। अगर हमें समाज में रहना है तो जो समाज के द्वारा जो नियम बनाए गए हैं हमें उसी का पालन करना है, तभी समाज में जो है वो स्थिरता बनी रहेगी। आचरण के नियम जो होते हैं वो आखिर में कैसे होते हैं, तो आचरण के नियम लोगों की आम सहमति पर आधारित होते हैं। अर्थात अगर कोई भी एक बात है तो उस पर सबकी सहमति बनी रहेगी, तभी हम कहेंगे कि ये समाज के हित के लिए है। क्यों? क्योंकि ये जो जितने लोगों की सहमति बन रही है वो समाज के ही तो अंग हैं और समाज में ही स्थिरता चाहिए, अर्थात हमारी अपनी ही व्यवस्था में स्थिरता चाहिए। तो हमारी अपनी व्यवस्था के लिए हम अपने खुद के नियम बनाते हैं और उसी के अनुसार हम व्यवहार करने की अपेक्षा करते हैं कि बाकी सभी लोग भी ऐसे ही रहें। अभी जैसे मान लेते हैं एक क्रिकेट का खेल है, तो क्रिकेट के खेल में अगर मान लेते हैं कि कोई कहे कि नहीं हम छः बाल का एक ओवर मानेंगे, कोई कहे कि नहीं हम चार ही बाल का मानेंगे, या फिर कोई कहे कि नहीं हम तो बस एक ही बाल का मानेंगे, या फिर कोई ऐसा भी कह सकता है कि हम बीस बाल का एक ओवर मानेंगे। तो फिर वहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जो क्रिकेट का गेम है वो सही तरीके से नहीं हो पाएगा। इसलिए उसमें भी अपने कुछ नियम होते हैं जिससे कि जो क्रिकेट का मैच है वो सही से सुचारू रूप से ये कह सकते हैं कि चले, फंक्शन करे। तो इसी प्रकार से जब समाज की अगर बात हो रही है तो समाज के भी अपने कुछ नियम होंगे जिसके अनुसार हम उसको फॉलो करेंगे, तभी समाज जो है वो स्थिरता की कंडीशन में होती है। इसलिए सामाजिक मूल्य जो होते हैं वो एक समाज के साझे विश्वास होते हैं। तो जो सामाजिक मूल्य होते हैं, यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, सामाजिक मूल्यों की बात इन्होंने की है Talcott Parsons ने, और इस पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जोर दिया है। इन मूल्यों को जिस तरह से व्यवहार में लाया जाता है जिन्हें आदर्श या फिर प्रतिमान कहा जाता है। तो यहाँ पे मूल्य और प्रतिमान दोनों अलग-अलग होते हैं, आप सभी को पता है। जो मूल्य होते हैं वो हमसे ये उम्मीद की जाती है कि समाज में हम ऐसा व्यवहार करें, लेकिन यही जब काफ़ी समय तक मूल्य मूल्य जो होते हैं वो समाज में एक परंपरा के रूप में ले लेते हैं तो उन्हें ही फिर हम प्रतिमान कहते हैं। और जिन्हें हम ये उम्मीद करते हैं कि समाज को अगर हमें सही तरीके से आगे को बढ़ाना है या एक स्थिर कंडीशन में वो रहे, बैलेंस्ड कंडीशन में रहे, तो हमें इन प्रतिमानों को मानना जरूरी है। इस प्रकार सामाजिक प्रतिमान जो होते हैं वो व्यवहार करने के व्यवहार के नियम होते हैं। तो यहाँ पे मूल्य जो होते हैं वो हमसे अपेक्षा की जाती है, लेकिन यही अपेक्षाएं जो समाज के हित के लिए होती हैं और वो व्यवहार करने के नियम बन जाते हैं, तो वही हमारे प्रतिमान कहलाते हैं। ये आप लोग ध्यान रखिएगा। पार्सन्स कहते हैं कि सामाजिक मूल्य और प्रतिमान, अब यहाँ पे आप लोग मूल्य और प्रतिमान दोनों को समझ सकते हैं, देख सकते हैं। प्रत्येक समाज की व्यवस्था और स्थिरता को बनाए रखने की आवश्यकता से उत्पन्न होते हैं। मूल्य और प्रतिमान हर समाज में अलग होते हैं क्योंकि प्रत्येक समाज की ज़रूरतें जो होती हैं वो अलग होती हैं, मगर हर समाज की मूल्य व्यवस्था में उभय कारक स्थिरता की आवश्यकता है। तो अगर हम चाहे जो मान लें कि प्रत्येक समाज में जो मूल्य होते हैं वो अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, अपने हर समाज की अपनी ज़रूरतें होती हैं और उसके अनुसार उनकी अपनी आवश्यकताओं के अनुसार वो अपने खुद के नियम बनाते हैं। लेकिन पार्सन्स ये कहते हैं, यहीं पे यहाँ हम लोग ग्रैंड थ्योरी इनको इनकी देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि इन्होंने कहा है कि हर समाज की मूल्य व्यवस्था में उभय कारक अर्थात हर किसी में हमें एक कॉमन दिखता है, वो ये है कि जो स्थिरता की आवश्यकता है वो हमें दिखाई देती है। प्रत्येक समाज जो है वो स्थिरता चाहता है, इसलिए प्रत्येक समाज अपने मूल्यों को ईजाद करता है और उसके इस उद्देश्य की पूर्ति जो है वो अच्छी तरह से करते हैं। तो हर समाज की अपनी आवश्यकताएं होती हैं, उन आवश्यकताओं के अकॉर्डिंग वो अपने खुद के मूल्य बनाते हैं और उन्हीं मूल्यों की पूर्ति करते हैं, उसको अच्छे तरीके से निभाते हैं और जिससे कि उनको ये उम्मीद रहता है कि हमारा जो समाज है वो पूरी तरीके से स्थिर समाज हो या ये बोलें कि बैलेंस्ड कंडीशन में हो। मूल मतैक्य और स्तरीकरण। मूल मतैक्य क्या होता है ये हम लोग पहले थोड़ा एक लाइन में समझ लेते हैं। मूल मतैक्य का अर्थ ये होता है कि ऐसे मूल्य जो हैं, व्यवस्था जो सामाजिक व्यवस्था में दिख रही है, इसमें ऐसे मूल्य जो हैं जिन पे सभी की आम सहमति बनी हुई हो, अर्थात सभी इस पे सहमत हों कि हाँ ये होना ही चाहिए। तो ये जो है ये मूल मतैक्य है। और स्तरीकरण, आखिर में इसका स्तरीकरण से क्या संबंध होता है? तो अगर किसी भी समाज की मूल्य व्यवस्था जो है वो किस तरह से उभरती है, किसी भी समाज की बात कर लेते हैं, वहाँ पे जो मूल्यों की व्यवस्था है, जो हमें प्रत्येक समाज में उनके अपने मूल्य दिखते हैं, आखिर में इस ये जो है ये कैसे उभरती है, इस प्रश्न के उत्तर में पार्सन्स जोर देकर कहते हैं कि मूल्य जो होता है वो किसी व्यक्ति के मस्तिष्क में जन्म नहीं लेता है। तो जो मूल्य होता है इसका किसी व्यक्ति के मस्तिष्क से कोई लेना देना नहीं होता है। तो यहाँ पे आ, आ, कैसे नहीं होता है, जैसे कि अगर हम बहुत ही पहले के समय में देख लें, जो राजा या आ, पुजारी होते हैं तो उनका ऐसा माना जाता था कि वो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती थी और उनको जो इम्पोर्टेंस है वो बाकी सोसाइटी से बिल्कुल अलग ही दिया जाता था। ऐसा माना जाता था कि उनके जो मना स्थिति है या जो मानसिक स्थिति है वो बाकी सारे लोगों से सर्वोच्च होती है। तो मूल्य जो होते हैं, यहाँ पे पार्सन से समझाने के कोशिश करते हैं कि मूल्य जो होते हैं वो साझे विश्वास होते हैं। आप सभी की एक सहमति बनी रहे किसी भी बात पे, उसी को हम मूल्य कहते हैं। इसका मतलब यही है कि समाज के सभी सदस्य यह मानकर चलते हैं कि ये प्रदत्त मूल्य ही सबसे उत्तम युक्ति है जिसके जरिए उनके समाज की स्थिरता कायम रखी जा सकती है।
तो साझे विश्वास की बात करें तो अगर हम आज भी हम देखें अपने समाज में तो एक जो एक परंपरा पीढ़ी दर पीढ़ी हमारे पूर्वजों से चली आ रही है वो आज भी हमारे समाज में विद्यमान है और इसको हम अपनी भी सहमति प्रदान करते हैं। हम चाहे जितने भी साइंस से जुड़ जाएं, जितने भी वैज्ञानिक हो जाएं, लेकिन आप लोगों को ये देखने को मिलेगा कि घर पे अगर कोई भी अच्छा अवसर है, चाहे वो विवाह हो या फिर बच्चे का जन्म हो, अगर आप लोग देखेंगे तो बिना ब्राह्मण के वो काम संपन्न नहीं होता है। तो यह ये आज भी हम समाज में परंपरा देख रहे हैं। तो यहाँ पे यही पार्सन समझने की कोशिश करते हैं कि ये प्रदत्त मूल्य ही हैं जो कि सबसे उत्तम युक्ति है, जिसके जरिए उनके समाज की स्थिरता जो होती है वो कायम रखी जा सकती है। इस तरह मूल्य जो होते हैं वो सिर्फ साझे विश्वास ही नहीं है, बल्कि वे समाज के सदस्यों की सहमति से उत्पन्न होते हैं। यह सहमति या मतैक्य जो है इसलिए उत्पन्न होता है कि समाज के सदस्य अपने रोजाना के जीवन में व्यवस्था और स्थिरता चाहते हैं। इसलिए व्यवस्था, स्थिरता और सहयोग इस मूल्य मतैक्य पर निर्भर करता है। समाज के सदस्यों में यह सहमति होती है कि सभी के लिए आखिर में अच्छा क्या है, तो ये समझने की कोशिश सभी लोग करते हैं। पार्सन्स यह भी तर्क देते हैं कि मूल्यों की उपस्थिति से यही निष्कर्ष निकलता है कि व्यक्तियों का मूल्यांकन होता है और फिर उन्हें एक तरह से श्रेणी क्रम में रखा जाता है। तो अगर हम मूल्यों की उपस्थिति हम समाज में देखें तो पार्सन्स कहते हैं कि इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि हम इसी से जो है वो व्यक्तियों का मूल्यांकन करते हैं, व्यक्तियों का मूल्यांकन करते हैं और इसी के कारण जो है हम उनको एक श्रेणी में रखते हैं। जब हम उन्हें श्रेणी में रखेंगे तो ये नेचुरल सी बात है कि प्रत्येक व्यक्ति जो होता है वो एक समान नहीं होता है और यहाँ से हम देखेंगे जब श्रेणी में रखेंगे तो स्तर का निर्माण होगा और यहीं से स्तरीकरण की प्रक्रिया हमें देखने को मिलेगी। तो इसलिए समाज में विभिन्न स्तर क्रम परंपरा पर आधारित होते हैं जो वास्तव में उनकी स्तरीकरण प्रणाली ही होती है। पार्सन्स कहते हैं कि स्तरीकरण जो होता है सामाजिक प्रणाली में साझी मूल्य व्यवस्था के अनुसार इकाइयों का श्रेणीकरण है। यहाँ पे मैं इसको लिखना मैं भूल गई थी, मिस कर दी हूँ मैं इसको, ये मैं लिख देती हूँ, यहाँ से आप लोग नोट कर लीजिएगा, क्योंकि जो इग्नू में जो कोट दिए गए रहते हैं विचारकों के वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा कि ये पार्सन्स का कथन है कि स्तरीकरण स्तरीकरण सामाजिक प्रणाली, इसको आप लोग जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा, में साझी मूल्य व्यवस्था के अनुसार के अनुसार इकाइयों का इकाइयों का श्रेणीकरण है। तो ये कथन जो है वो Talcott Parsons का है, ये आप लोग नोट कर लीजिएगा। स्तरीकरण सामाजिक प्रणाली में साझी मूल्य व्यवस्था के अनुसार इकाइयों का श्रेणीकरण है, ये कथन Talcott Parsons के द्वारा दिया गया है। किसी भी समाज में जो लोग सामाजिक मूल्यों के अनुसार कार्यों को अंजाम देते हैं, अगर हम जो भी सामाजिक मूल्य होता है और उसके अनुसार अगर हम समाज में काम करते हैं, अब हम लोग यहाँ पे सामाजिक मूल्य की जो इम्पोर्टेंस है इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। सॉरी, अगर कोई भी समाज में जो व्यक्ति है अगर वो सामाजिक मूल्यों के अनुसार कार्य करता है या हम सामाजिक मूल्यों के अनुसार काम करते हैं या आचरण करते हैं तो उन्हें बेहतर पारितोषिक दिया जाता है, ऐसा माना जाएगा। आप लोग अपने भी समाज में जहाँ भी रहते हैं आप लोग देख सकते हैं अपने आसपास में कि जो लोग समाज के नियमों का उल्लंघन नहीं करते हैं, उसकी रिस्पेक्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं, समाज की जो है एक इज्जत करते हैं, तो उनको जो है समाज में काफ़ी अच्छे नज़र से देखा जाता है। पार्सन्स के अनुसार इन पारितोषिकों का स्वरूप इस बात पर निर्भर करता है कि समाज के मूल्य किसे सर्वश्रेष्ठ ठहराते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल हम देख लेते हैं कि राजपूतों में साहस और वीरता को अधिक महत्व देने की परंपरा रही है। अगर हम बात राजपूतों की कहें तो जो लोग राजपूत होते हैं या फिर आ, उनमें ये हम देखते हैं जो राजपूत होते हैं, ठाकुर होते हैं, तो इनको ये नाम सुनते ही मन में ये एक इमेज बन जाती है कि ये लोग काफ़ी साहसी होते हैं और इस तरीके से जो ये इमेज बनी होती है तो जो व्यक्ति इन गुणों पे खरा उतरता है, अर्थात रियल में जो उस कैरेक्टरिस्टिक को, जो लक्षण को है उसे अपने पास रखता है, तो उसे बेहतर पुरस्कार और ऊंचा दर्जा समाज में दिया जाता है। अन्य समुदायों में व्यापार में काफ़ी ज़्यादा कौशलता देखने को मिलती है, तो उसमें जो है काफ़ी ज़्यादा, अभी जैसे हम बात कर लेते हैं कि कोई अगर कहे कि बनिया, बनिया का नाम सुनते ही मन में ये आता है कि ये लोग जो होते हैं इनका माइंड बहुत चलता है और ये काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक होते हैं, अर्थात बचत करने में काफ़ी ज़्यादा ये लोग माहिर होते हैं और ये लोग जो होते हैं व्यापार करके और मुनाफा बहुत ज़्यादा कमाना चाहते हैं। तो ऐसी अगर इमेज है एक बनी हुई तो ऐसा लगता है कि हाँ ये अपनी कैरेक्टरिस्टिक, अपने लक्षण को फुलफिल कर रहे हैं, अपनी पहचान को, और इस कारण से उनको समाज में ज़्यादा महत्व दिया जाएगा। इसलिए इन क्षेत्रों में अपने को सिद्ध करने वाले लोगों को ऊंचा दर्जा दिया जा सकता है। इसी प्रकार समय जो सभी सामाजिक प्रणालियां होती हैं इनमें मूल्य व्यवस्था कुछ गुणों पर ऊंचे पारितोषिक तो अन्य जो होते हैं उन पे कम पारितोषिक देती है। मगर कोई व्यक्ति अगर इन सामाजिक मूल्यों की अवहेलना करता है तो उसे दंड भी समाज के द्वारा दिया जाता है। इसलिए जिस समाज में वीरता को अधिक महत्व दिया जाता है उस समाज में कायरता के लक्षण दिखाने वाले जो व्यक्ति होते हैं वो श्रेणी क्रम में अपना स्थान खो बैठेंगे। तो जो श्रेणी क्रम हमें समाज में दिखेगी उसमें वो सबसे आ, एक मिनट, वन मिनट, वो श्रेणी क्रम में जो है वो सबसे निचले स्थान पे देखेंगे अपने आप को। पार्सन्स के अनुसार आधुनिक औद्योगिक समाज में व्यक्ति की निजी उपलब्धियों को उच्च मान दिया जाता है। तो पार्सन्स ने कहा है कि जो आधुनिक औद्योगिक समाज है इसमें व्यक्ति की जो अपनी निजी उपलब्धि अर्थात अर्जित की हुई है उसको उच्च मान दिया जाता है समाज में, जो कि बहुत बड़े बड़े आप इंडस्ट्रियलिस्ट देख सकते हैं, बिजनेसमैन देख सकते हैं आप लोग, बड़े बड़े डॉक्टर्स होते हैं, इंजीनियर्स होते हैं, प्रोफेसर्स होते हैं। तो इन लोगों ने जो भी अपनी उपलब्धियां हैं उसको अर्जित की है, ये उनकी खुद की है, ना कि एक ग्रुप की है। इस तरह से समाज में वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन पर अधिक जोर दिया जाता है। इसलिए पार्सन्स कहते हैं कि इन समाजों, विशेष करके यदि अमेरिका की बात करें तो इनमें मूल्य व्यवस्था जो है वो अर्थव्यवस्था के भीतर उत्पादक क्रियाकलापों को प्रमुखता देती है। तो अगर हम जहाँ पे आधुनिक औद्योगिक समाज की बात कर रहे हैं वहाँ पे मूल्य जो होती है, मूल्य व्यवस्था, वो अर्थव्यवस्था के भीतर जो उत्पादक क्रियाकलाप हैं उनको ज़्यादा प्रमुखता देती है।
इसलिए जो लोग इनमें प्रवीण होते हैं अर्थात कुशल होते हैं उन्हें बेहतर पारितोषिक दिया जाता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो जिस काम के लिए बना है वो उसको अच्छे से कर रहा है। ऐसे समाज में एक श्रमिक में अगर आवश्यक गुण विद्यमान हो, अगर ऐसा समाज कोई है कि जहाँ पे उसकी अपनी खुद की निजी उपलब्धियों को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, तो ऐसे समाज में यदि एक कोई श्रमिक है और उसमें आवश्यक गुण विद्यमान है कि वो एक अच्छा इंडस्ट्रियलिस्ट बन सकता है, तो हो सकता है कि वह भी एक सफल उद्योगपति बन जाए। इस प्रकार कंपनियों में जो अधिकारी लोग काफ़ी टैलेंटेड होते हैं, ओजस्वी होते हैं, सफल होते हैं, उन्हें वेतन और अन्य लाभों के रूप में अधिक पारितोषिक दिया जाता है। इससे स्तरीकरण प्रणाली में उनका स्थान जो होता है वो ऊंचा हो जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि सामाजिक स्तरीकरण की व्याख्या करते हुए पार्सन्स ने लोगों में जो मौजूद भेद हैं या विषमताएं हैं उनको वो महत्व देते हैं, उनको एक्सेप्ट करते हैं कि हर कोई व्यक्ति जो होता है वो एक समान नहीं होता है। उनका कहना था कि ये विषमताएं जो होती हैं वो समाज की मूल्य व्यवस्था के संगत होती हैं और इसलिए ये समाज की स्थिरता के लिए अनिवार्य हैं। अब चूँकि समाज की मूल्य व्यवस्था असमानताओं को सही ठहराती है, इसलिए व्यवहार में निम्न श्रेणी क्रम में विद्यमान लोगों समेत सभी लोग इन्हें स्वीकार कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब आप लोगों को क्रम परंपरा की बात समझ में आ रही होगी। क्रम परंपरा जो है वो बताती है कि जो हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी से चली आ रही है वही हमारे लिए सही है। तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं कि चूँकि जो समाज है ये मूल्य व्यवस्था, जो समाज की मूल्य व्यवस्था है वो असमानताओं को सही ठहराती है कि हम सभी को एक कैटेगरी में लाके नहीं खड़ा कर सकते हैं। तो इसलिए व्यवहार में जो निम्न श्रेणी क्रम में विद्यमान लोग हैं वो सभी लोग भी इसे स्वीकार कर लेते हैं कि हाँ, हम निम्न श्रेणी में ही हैं, हमारा यही काम है और हमें इसी को करना है क्योंकि समाज के द्वारा यह सही ठहराया गया है। अब जैसे एक उदाहरण ले लेते हैं कि औद्योगिक जो संगठन होते हैं उनमें काफ़ी बड़े स्तर पे स्तरीकरण प्रणालियाँ विद्यमान होती हैं, क्योंकि आप लोग देखेंगे कि एक लिपिक से लेके या ये कह सकते हैं कि एक चपरासी से लेके एक चपरासी से लेके और हाई लेवल का जो मालिक होता है, इंडस्ट्री का बोल सकते हैं या किसी भी कंपनी का, तो वहाँ तक की एक चेन सी बनी होती है। हर लेवल पे जो लोग होते हैं उनका अपना काम होता है।
अब उनकी जो कौशल होते हैं और अनुभव होते हैं, इनके आधार पर श्रमिकों में भी भेद पाया जाता है। ऐसा नहीं है कि सभी श्रमिक भी एक कैटेगरी में आते हैं। जो श्रमिक अपने कार्य में कुशल होते हैं और जिनमें नेतृत्व के गुण मौजूद होते हैं, उन्हें पदोन्नति या फिर वेतन उनको ज़्यादा दिया जाता है। तो यहाँ पे एक बार हम लोग इसको मिटा लेते हैं और बाकी चीज़ें भी डिस्कस कर लेंगे यहीं पे। ओके, तो अब जो लोग होते हैं, अगर मान लेते हैं कि हम श्रमिक वर्ग की भी बात करें तो हम सभी श्रमिक वर्ग को एक कैटेगरी में नहीं रख सकते हैं। हो सकता है कि किसी की कुशलता जो है वो डाउन में हो और किसी की कुशलता जो है वो इससे काफ़ी अच्छी हो। अगर एक व्यक्ति को यहाँ पे हम रेफरेंस मान लें ए है, तो बी हो सकता है कि उतना कुशल ना हो और वहीं पे सी हो सकता है कि उससे ज़्यादा कुशल हो, तो उसी के अनुसार उसको जो है पदोन्नति या प्रमोशन दे दिया जाता है। हो सकता है कि जो बी है उसको उसी कंडीशन में काफ़ी सालों तक रहना पड़ जाए, तो जो वेतन है या फिर प्रमोशन है वो उनकी कुशलता के अनुसार दे दिया जाता है। इसी प्रकार श्रम और प्रबंध दोनों किसी औद्योगिक संगठन को चलाने के लिए हालांकि ज़रूरी हैं, लेकिन प्रबंधक का अर्थात मैनेजर का जो दर्जा होता है वो हमेशा श्रमिकों से ऊंचा रहता है। इन विषमताओं के कारण दोनों में संघर्ष भी होता है। ऐसा नहीं कहते हैं पार्सन्स कि संघर्ष नहीं पाया जाता है। उन्होंने कहा है कि इन विषमताओं के कारण दोनों में संघर्ष भी होता है, मगर चूंकि इन विषमताओं के मूल में मूल्य व्यवस्था का हाथ होता है और इस व्यवस्था से चूंकि कि ये जो सामाजिक मूल्य व्यवस्था है वही इस चीज़ को कैटेगराइज करके रखी है, तो इसलिए दोनों की सहमति भी बनी होती है। श्रमिक को भी पता है कि हम मैनेजर के जैसे नहीं हो सकते हैं, इसलिए इन मुद्दों पर गहरे संघर्ष जो हैं, अगर बहुत बड़े लेवल पे संघर्ष देखें तो वो बहुत ही कम मिलते हैं। एक कट्टरपंथी मजदूर संघ भी यह बात स्वीकार करता है कि प्रबंधन का दर्जा जो होता है ऊंचा होता है। तो अगर एक कट्टरपंथी अगर मजदूर संघ कोई हो, मजदूर संघ अगर कोई है जो अपने वेलफेयर के लिए, अपनी भलाई के लिए लड़ता हो, तो उसको भी ये पता होगा कि हमारा जो जगह है वो जो इस कंपनी का प्रबंधक है उससे निम्न है, अर्थात प्रबंधक का जो दर्जा है वो हमसे ऊंचा है। ऐसा इस कारण होता है मूल्य व्यवस्था इन विषमताओं को स्वीकार करती है। इसलिए पार्सन्स तर्क देते हैं कि लोग मैक्सिमम अगर देखा जाए तो इन विषमताओं को स्वीकार करते हैं और इस तरह से बड़ा संघर्ष होने से रुक जाता है। सभी लोग चाहे वे श्रमिक हों या फिर प्रबंधन में हों, मानते हैं कि यह व्यवस्था सबसे उत्तम है। अगर इन मूल्यों को चुनौती दी जाए तो समाज में अस्थिरता की कंडीशन उत्पन्न हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये सभी को पता है कि आ, समाज में बहुत सारी विषमताएं हमें देखने को मिलती हैं, लेकिन उनको ये भी पता है कि एक श्रमिक को अगर हम एक मैनेजर के पोस्ट पे बिठा देंगे तो वो वो काम नहीं कर पाएगा। तो इसलिए श्रमिक को लगता है कि हम अपनी जगह पे अपना काम बेहतर करें और जो एक मैनेजर है, हायर लेवल पे कोई ऑफिसर बैठा है, तो वो अपना काम बेहतर तरीके से करे। अब यदि अगर हम पार्सन्स की थ्योरी जो थी, पार्सन्स का जो सिद्धांत था, इसका आखिर में सार क्या निकलता है ये अगर हम लोग समझें तो इन्होंने चार पॉइंट्स में इसको समझाने की कोशिश की है इग्नू के बुक में। पहला पॉइंट ये निकल के आता है कि मूल मतैक्य जो है वो सभी समाजों का अनिवार्य अंग है। मूल मतैक्य का क्या मतलब है? जो मूल्य होता है, यहाँ पे आप लोग मूल हो गया है, करेक्शन कर लीजिएगा, मूल्य है। मूल्य मतैक्य मतलब ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि ऐसे मूल्य समाज के जिनके पे सभी समाज की आम सहमति हो तो वो सभी समाजों का अनिवार्य अंग होता है। दूसरा, सामाजिक स्तरीकरण सभी समाजों में अपरिहार्य है, अर्थात ये हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं, इसको हम झुठला नहीं सकते हैं, ये सभी समाज में पाया ही पाया जाता है। समाज में व्यवस्था और स्थिरता बनाए रखने के लिए स्तरीकरण प्रणाली को न्यायोचित, सही और उचित माना जाता है। तो समाज में जो व्यवस्था है और स्थिरता है, इसको बनाए रखने के लिए जो स्तरीकरण प्रणाली है, जो हमें स्ट्रेटा दिखता है समाज में, इसको हम अगर देखें तो सही ठहराया जाता है। इससे भिन्न भिन्न लोगों को भिन्न भिन्न पारितोषिक मिलता है, अर्थात हर किसी लेवल के जो व्यक्ति होते हैं समाज में, हर किसी का अपने स्तर पे भरण पोषण होता है। जिन लोगों को पुरस्कृत किया जाता है और जिन्हें नहीं पुरस्कृत किया जाता है, उनके बीच संघर्ष हो सकता है। अर्थात Talcott Parsons ने कम्प्लीटली इसको मना नहीं किया है, इससे सहमति उन्होंने दी है, मगर इससे मौजूद प्रणाली को कोई बड़ा खतरा पैदा नहीं होता, क्योंकि मूल्य व्यवस्था जो होता है वो इस द्वंद्व को रोके रखती है। तो दोस्तों ये जो है आ, आज का लेक्चर Talcott Parsons का आखिर में सामाजिक स्तरीकरण को लेके क्या विचार था, इसको हम लोग डिस्कस किए। अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग किंग्सले डेविस और मूर का विचार क्या है सामाजिक स्तरीकरण को लेके, उसको हम लोग डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे इग्नू की बुक में जिस बुक से ये कंटेंट लिया गया था, मैंने सोचा कि आप लोगों को ये बुक मैं दिखा दूं, मेंशन कर दूं। यहाँ पे क्लास स्टेटस एंड पावर, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बुक जो है वो बेंडिक्स और सेमोर मार्टिन लिप या अर्थात एस एम लिपसेट का। तो इसको आप लोग शॉर्टली बेंडिक्स और लिपसेट की बुक कह सकते हैं। यहाँ पे अगर आप लोगों को स्पेलिंग नहीं दिख रही हो तो मैं लिख देती हूँ B E N D I X। Bendix और लिपसेट की ये बुक है क्लास स्टेटस एंड पावर। तो इग्नू में जो कंटेंट लिया गया था वो इसी बुक से लिया गया था। अब यहाँ पे चूंकि class status and power book आप लोगों को पता चल चुका है कि ये बेंडिक्स अर्थात आर बेंडिक्स या फिर इसे इन्हें रेनहार्ड बेंडिक्स के नाम से जाना जाता है। इनका पूरा नाम जो है वो रेनहार्ड बेंडिक्स है। तो रेनहार्ड बेंडिक्स और सैमोर मार्टिन लिपसेट, इनकी book class status and power है। और इसी से मिलती जुलती एक कुछ और भी नाम है जो कि आप लोगों को हो सकता है कंफ्यूज कर दे। कभी क्लास स्टेटस एंड पावर दे दिया तो कहीं आप लोग ऐसा ना हो कि कंफ्यूज होके, जो कि सीएसपी का कॉन्सेप्ट जो है क्लास स्टेटस एंड पावर का कॉन्सेप्ट मैक्स वेबर के द्वारा दिया गया है, तो आप लोग कंफ्यूज होके कहीं पे मैक्स वेबर ना आप लोग गेस कर लें। तो ये आप लोग क्लियर पहले रखिएगा कि क्लास स्टेटस एंड पावर जो बुक लिखी गई है वो बेंडिक्स और लिपसेट की है। वहीं पे एक मिलता जुलता नाम और आता है बुक का, वो है कास्ट क्लास एंड पावर। ये बहुत ही फेमस बुक है आंद्रे बेतेई जी का, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। मैं इसलिए मेंशन की कि आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे कास्ट की बात करते हैं, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, कास्ट क्लास एंड पावर की बात करते हैं। वहीं पे ये बुक जो है वो क्लास और स्टेटस एंड पावर की बात करती है। यहाँ पे आप लोगों को एक तीसरी बुक और दिख रही है, Max Weber class status and power. ये एक बुक है, ये सिर्फ क्लास स्टेटस एंड पावर नहीं है बल्कि Max Weber class status and power, ये बुक अमिताभ भट्ट के द्वारा लिखी गई है। तो मुझे लगा कि ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए ज़रूर से, क्योंकि कभी एग्ज़ाम में ऐसे ही नाम पूछ दिए जाते हैं तो कभी कन्फ्यूज़न हो जाता है कि ये बुक किसकी हो सकती है, तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो गया है। तो ये तीनों बुक आपस में काफ़ी ज़्यादा मैच करते हुए थे, इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया। उम्मीद है दोस्तों कि आज का लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा, और यदि आप लोगों को मेरे पढ़ाने का तरीका, मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक किया करिए, हमें कमेंट करके बताया करिए कि लेक्चर कैसा था, और अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।